नमस्कार दोस्तों, organic coat mushroom farm and training centre में आप सभी का स्वागत है। पहले हमने जो पहला वीडियो डाला था, इससे पहले उसमें हमने बात की थी पैनल की, जो कि वो लोड होते हुए दिखाए थे और वो रात का वीडियो था और वो हमने लिए थे अपने हरिद्वार से, हरिद्वार मंडी से लिए थे वो। वहाँ पे केले का काम है, केले के कोल्ड हाउस वगैरह ज़्यादा बनते हैं, तो वहाँ पे से ये पैनल हमने लिए हैं और ये वहाँ से आए हैं। ये अब अपने फार्म पे अनलोड हो रहे हैं। ये सौ एम एम के पैनल है, सेकंड हैंड पैनल है, सौ एम एम के पैनल हैं लेकिन, और सेकंड हैंड है ये पैनल। ये दूसरी गाड़ी आई थी, एक गाड़ी का काम उन्होंने पैनल लगा दिए, खड़े कर दिए, दूसरी गाड़ी है। और ये बता देता हूँ कि भाई ये अपना जो फार्म है ये बन के तो रेडी हो चुका है। ये तो जो वीडियो है ये पहले की वीडियो है जो अब हम एक डाल रहे हैं बाद में, लेकिन वो ये तो स्टेप बाय स्टेप हम ये वीडियो डाल रहे हैं, लेकिन फार्म बन के रेडी हो चुका है, फार्म का काम पूरा कंप्लीट हो चुका है। ये तो वीडियो वो एक रूम उधर देखो बन के तैयार भी हो गया है। ये दोबारा ये गाड़ी आई है, ये भी सौ एम एम के ही पैनल हैं पूरे, इसमें कुछ छोटे भी हैं और ज़्यादातर फुल लेंथ के हैं, कुछ एक दो पैनल छोटे हैं। इसके अलावा ये अपनी compost यूनिट पे खड़ी है, प्लेटफॉर्म पे गाड़ी खड़ी है। वो देखो वो एक रूम बन के लगभग तैयार हो गया, पूरा छत भी डल गई है उसकी, एक दो पैनल छत के रह रहे थे। ये अनलोड हो रही है, ये जो इसने ऊपर से फेंकी इसको फ्लैशिंग बोलते हैं। ये ये पैनलों को पकड़ती है एक दूसरे को, पैनल इसमें रिपट लग के और पैनल को जोड़ लेती है कोने पे या नीचे, जैसे ज़मीन इस पे नीचे के जो नीचे का जो हिस्सा है ना, जो फर्श पे टिका हुआ है उसको और पैनल को पकड़ती है, ऊपर की जो छत को और पैनल को पकड़ती है, कोने पे छत को, कोने वाले पैनलों को पकड़ती है। ये ये फ्लैशिंग है, इसको फ्लैशिंग बोलते हैं। यू फ्लैशिंग भी आती है, एल फ्लैशिंग भी आती है। ये पूरे पैनल हैं, ये देखो लंबाई इनकी लगभग इक्कीस फुट के पैनल भी हैं, जो छत के लिए हैं वो पूरे लंबे पैनल हैं, इक्कीस इक्कीस फुट के हैं। ये एक रूम बन गया है, ये गाड़ी आई है दोबारा, ये अब उतार रहे हैं। ये पैनल पड़े, ये लगभग इक्कीस फुट का पैनल है एक, ये छत के लिए फुल लंबाई के पैनल। इसके अलावा हमने compost बनाना स्टार्ट हो गया, अब सीजन चल रहा है, compost बनाना स्टार्ट हो गया। जो भी भाई compost लेना चाहे वो बुकिंग करा सकता है हमारे नंबरों पे, क्योंकि बुकिंग आपको पहले ही करानी पड़ेगी, जिसने भी ये compost यूनिट है बुकिंग पहले करानी पड़ेगी, क्योंकि सीजन में काफ़ी ऑर्डर आते हैं तो उसमें हैंड टू हैंड ये चीज़ मिल नहीं पाती, तो बुकिंग पहले करानी पड़ेगी, उसके हिसाब से लोट बनता है। और हमने ट्रेनिंग का प्रोग्राम रखा हुआ है सत्ताईस तारीख का, ये जो सत्ताईस आएगी सत्ताईस सितंबर का। कोई भाई अगर ट्रेनिंग लेना चाहे तो वो ट्रेनिंग में आ सकता है सत्ताईस सितंबर को।
ये देखो, ये पूरी लंबाई के पैनल हैं, ये इक्कीस फुट लंबे हैं, ये सारे छत के पैनल हैं, इक्कीस फुट के सौ एम एम में। पैनल की कंडीशन लगभग सही है, पुराने नए से इनमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस कंडीशन सही होनी चाहिए पैनल की। पैनल ज़्यादा टूटे फूटे ना हो तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। और हमने वैसे भी सौ एम एम के लगाए हैं mushroom में, तो साठ एम एम के पैनल लगभग चल जाते हैं। ज़्यादातर mushroom FARM साठ एम एम के ही बन रहे हैं, हमने तो सौ एम एम के लगाए क्योंकि हमारा जो है ये ओपन में ही रहेगा। दिख रहा है एरिया पूरा ओपन है, इसके ऊपर हम कोई सेट टीन सेट वगैरह भी नहीं लगवाएंगे, ये पूरा ओपन रहना है, इसलिए हमने सौ एम एम के पैनल लिए। ले तो हम अस्सी एम एम के रहे थे, लेकिन अस्सी एम एम के हमें मिल नहीं पाए, इसलिए हमने सौ एम एम के पैनल ले लिए। फिर तो ये सौ एम एम का पैनल है। पैनल की मोटाई टेम्परेचर को मेंटेन करने में काफ़ी हद तक सहायता करती है, क्योंकि पैनल लगवा इसीलिए रहे हैं कि अंदर का टेम्परेचर अंदर रहे और बाहर का बाहर ही रहे, इससे एसी कम चलेगी। अगर पैनल की जैसे थिकनेस कम है तो फिर उसमें अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है, क्योंकि सूर्य की धूप तो अब यहाँ तो पैंतालीस डिग्री तक टेम्परेचर जाता है, तो फिर एसी ज़्यादा चलेगी अगर पैनल हल्का है तो, कम मोटाई का है तो। इसलिए हमने अस्सी एम एम की प्लानिंग थी, लेकिन अस्सी एम एम हमें मिल नहीं पाया तो हमने सौ एम एम ले लिया। वो अपनी compost यूनिट है जहाँ पे अब ये देखिए हमने ये पैनल खड़े स्टार्ट कर दिए हैं। जैसे शुरू का वीडियो मरने को तो वो तैयार हो गया, पूरा रूम तैयार हो चुके हैं सारे। ये वीडियो जो रूम जैसे पैनल इन्होंने खड़े करने शुरू किए थे। ये सबसे पहले कोने पे करते हैं खड़ा, एक पैनल में नीचे ही एल फ्लेशिंग जोड़ दी जाती है। देखो वो कोने में एल फ्लेशिंग जुड़ी हुई है, एक पैनल के नीचे ये एल फ्लेशिंग में रिपीट मार दी, दूसरा पैनल इसके साथ ऐसे खड़ा किया, उसको सेट किया, और इसमें भी रिपीट लगाएंगे। अभी रिपीट लगाते हुए आपको दिख भी जाएगा। ये ऐसे खड़े करते हैं। पहला जो काम स्टार्ट होता है पैनल को खड़ा करना, वो कोने से ही खड़ा होता है, हमेशा कोने पे ही खड़ा किया जाएगा, क्योंकि साइड के पैनल रुक नहीं पाते, कोने पे इनको सपोर्ट मिल जाती है एक दूसरे की, तो ये खड़े हो जाते हैं। वो पहले देखो अब सुराख कर रहा है ड्रिल से, अब यहाँ पर रिपीट लगाएगा तो रिपीट इस फ्लैशिंग से दोनों पैनलों को पकड़ लेगी, तो ये पैनल अपने आप ही खड़े रह जाएंगे। वो रिपीट लगा रहा है, ये देखिए ये इसने रिपीट लगा दी यहाँ पे, ये ऐसे ही ऊपर से नीचे तक रिपीट लगा देंगे और ये पैनल अपने आप खड़े हो जाएंगे। इसके नीचे भी इन पे ऐसे ही जैसे ये एल फ्लैशिंग बनी हुई ना ऊपर, ऐसे नीचे भी एक एल फ्लैशिंग लगेगी, जो दीवार में तो अपनी ये गिट्टी लगा कर पेच लगा देंगे अपनी फर्श में तो, और पैनल को पकड़ लेगी ये रिपीट ही। पैनल में तो रिपीट मारेंगे और अपनी फर्श पे मार देंगे ये गिट्टी पेच। ये ऐसे लगाया हुआ है पूरा पैनल। फिर ये ऐसे ही खड़े किए। आगे भी हम ये अपडेट डालेंगे इसकी और भी। और हमने एक बात की थी पिछले वीडियो में कि ट्रेनिंग कहाँ से लें, तो वो हम अब अगले वीडियो में ही बता पाएंगे कि ट्रेनिंग कहाँ से लें, उनके ट्रेनिंग देने वाले के पास क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, जो बंदा ट्रेनिंग लेने के लिए जा रहा है वो किस चीज़ की तो ट्रेनिंग लेने जा रहा है और अगले के पास क्या होना चाहिए। और ये चीज़ें जो भी ट्रेनिंग लेने जा रहा है ये उसको देख के ही जाना चाहिए वो उसके पास ये चीज़ें हैं भी कि नहीं है। और अगर ये चीज़ें नहीं हैं जो चीज़ों की ट्रेनिंग जा रहा है तो वो गलत है, उसके पास जाना ही। धन्यवाद दोस्तों।